आज हमारा ओजांग गुर्कुल कैंपस हाव यू आल सो दोस्तों ये देखिए आज ठंड का मौसम है बारिश हुई है और इस गुर्कुल कैंपस में हम लोग इस आख को तो ये गुर्कुल जो है वो बड़ा शांदार कैंपस है जैसे आप देख रहे हैं और ये हमारा एरिया है यहां पर हम खाना खाते हैं चाय पीते हैं हमारे इस्ट्रेंट्स और बड़ा शांदार सा जो है वो व्यू आता है बहुत ही शांदार है ताई यह देखिए हमारे बागीचे में अमरूद आपको दिखाई पढ़ रहे होंगे पीच यहां पर दिखाई पढ़ रह हैं और बहुत ही शांदार मेसमराइजिंग लोग आता तो यह रहा ओजांग गुर्कुल का कैंपस क्योंकि एक बहुत शांदार एक्सपीरियंस देता है और खुबसूरत कलर्स वादियां एक दम जैसा फील आती है और यह खुबसूरत जो है वो पेड़ों का माहौल है पूर परदस्त होती है हाँ पर तो आपको यह लाइटिंग कैसी लग रही है यह हमारा गुर्कुल कैंपस है दिस यहां पर हमारे जाते हैं और हमारे बुद्ध देवता ओजांगियंस के साथ उनको आशिरवात देने के लिए हमारे साथ हैं और दोस्तों यह बड़ा ही एक चाहिए सो घ्रकुल में इस समय शां का समय हैatin जONG की लिए भीजिघ स्क्राइब खूबड है तो आई यह बहुर्कुल को हम बाहर से भी देखते हैं समझते हैं कि कैसे काम करता है यह रहा हमारा गुर्कुल केंपश है बहुत ही शांदार केंपश है एंद आर मोस्त वेलकम इन नोड़ा ग्रीन केंपश हैं तो यह इसी मैठट पर बना है बंढूर्ट इवनिंग ओल फ्यू गूट इवनिंग शालनी गूट इवनिंग शिवानी अवरय यू आप लोग तो में आप सभी का स्वागत है अम्रूत के पेड़ है तो आप लोग भी गुर्कुल आना चाहते हैं तो आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है उम्मीद करता हूं कि आप लोग गुर्कुल में जल्दी आएंगे और हमारे जो इस्टुडेंट्स है वो किस तरीके से देखिए ये पूरा व्रिक्ष हमारा बड़ा होता जा रहा है हमारे सेलेक्शन से तो आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है तो चलिए आज आप इस ठंड में क्या कर रहे हैं यहां तो ठंड है मज़ा आ रहा है और यह देखिए नैचुरल घोसला चिडिया का कैसा लग रहा है रा साइब लग जल रही है तो गुरकुल में भी बच्चे अभी क्लास चल रही है और जैसे कलास कतम होगी वो भागते दोड़ते भी यहां पूँच जाएंगे मेरे साथ यहां हम चाए पीते हैं और खाना खाते हैं लंच डिनर हमारा यही पर होता है तो यह हमारा शांदार कै चैंपस नहीं है आईएस के तैयारी में जनली लोग क्लासे होती हैं आफिस होता है और बच्चे फिर वहां से चले जाते हैं लेकिन यहां एक अलग ही महौल होता है यह पुरा अग्दम शांत महौल है यह देख रहे हैं आप ग्रीन वाटिका जैसा महौल है और मैं यहां पर कैफट एरिया में आराम से इस ओपन एरिया में जो कहते हैं ना कि बहुत ग्रीन एरिया और ओपन एरिया शांदार शाम का वक्त इतना शांदार यहां लगता है लाइटिंग से इतनी शांदार लगती है कि मज़ा आ जाता है और इस गुर्कुल कैंपस में हम लोग इसी तर इस्टेशन शुरू हो चुके हैं तो गुर्कुल में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है और मैं उम्मीद करूँगा कि गुर्कुल के इस कैमपस में जल्दी ही हमारी आपकी मुलाकात होगी इस ग्रीन एरिया में मुलाकात होगी तो नो डाउट वन आप दा बेस्ट सीन है हमें देखने को मिलता है तो आप लोग क्या चाहते हैं आप लोग कब आ रहे हैं गुर्कुल में तो आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है जुड़े रही हैं मेरे साथ और गुर्कुल के इस कैमपस को इस ग्रीन कैमपस को मन भर हारी है क्योंकि आई-एस की तैयारी में इस तरह के कैमपस भी हैं जहां पर आपको एक पूरा माहल एक पूरा एट्मोस्फियर मिलता है मैं आपका गाइड हो जांग मैं आपसे मिलता रहूंगा और जल्दी हम लोग मुलाकात करते हैं स्वागत आप सभी का गुर्कुल में अमीद करूँगा और ठंड बहुत हो रही है तो चलिए इस आग का मज़ा लीजिए और अभी मेरी चाय आने वाली है कैफेटेरिया में तो भाई मेरी चाय कहा है जरा हम यह देख लें कहां रहे गई मेरी चाय और बहुत ही शांदार बहुत ही जबरदस तरीके से एक अनभ यू वेलकम तो गुर्कुल